सो, कई बार यार हमें ऐसा देखने को मिलता है कि कुछ Connecting Bodies के प्रॉब्लम्स होते हैं जिसमें कि आपको कहीं भी बीच में टेंशन निकालना होता है, एक एंड पर Force लगा होता है। तो इस तरह की प्रॉब्लम्स को कैसे सिंप्लीफाई किया जाए, तो इस तरह की प्रॉब्लम को सिंप्लीफाई करने का सिंपल सा तरीका ये है कि जहां पर आपको टेंशन चाहिए वहां पर एक सेक्शन कट कर लीजिए और Force के अपोजिट एंड में जितने भी टोटल मासेस है उनका सम करके divide by total mass into force कर दीजिए, तो वहां पर आपको टेंशन मिल जाएगा। जैसे यहाँ पर आपको एक प्रॉब्लम दिख रहा है, इसमें हमें इस बीच सेक्शन पर टेंशन टी वन चाहिए। तो देखिए Force इधर लग रहा है टेन न्यूटन का, इसके अपोज में दो मास है थ्री प्लस फाइव, तो थ्री प्लस फाइव एट हो गया, डिवाइड में टोटल मास टेन है और इंटू टोटल Force टेन है, तो यहाँ से टेंशन जो आ गया इस पॉइंट पर वो आ गया एट न्यूटन, जो कि option B, sorry option C में यहाँ पर गिवन है। So option C is the correct answer. तो इस तरह से हम सिंपली कर सकते हैं the problems of connecting bodies को।